नमस्कार साथियों, जब कोई बीज उगता है, एक पौधा बनता है, तो फिर बीज नहीं रहता। बीज को आप ढूंढेंगे तो आपको बीज नहीं मिलेगा, पौधा ही रहेगा। बीज ने अपना त्याग कर दिया, बीज ने अपने आप को मिटा दिया, तो वो पौधा बन गया। इसी तरह से जब कोई फूल है, फ्लावर है, जब वो फ्रूट बनेगा तो फिर आपको फूल नहीं मिलेगा, सिर्फ फ्रूट ही बनेगा, मिलेगा। हालांकि वो उस फ्लावर से ही आया है। ये प्रकृति का नियम है कि आप जो हो उससे अगर अगले स्टेप को आपको जाना है, उससे कुछ बड़ा बनना है, कोई बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आना है, तो आपको खुद बदलना होगा। आप जो हो वो होकर आप नेक्स्ट स्टेप पर नहीं जा सकते। तो अगर आपको कुछ करना है, कुछ प्राप्त करना चाहते हैं, तो खुद को बदलना होगा, और कोई रास्ता नहीं है। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर दिलीप, और धनु राशि के लिए नवंबर का महीना क्या लेकर आया है ग्रह नक्षत्रों की दृष्टि से, इस पे हम विचार करेंगे, जानेंगे आपके करियर के बारे में, मैरिज के बारे में, शादी विवाह के बारे में, बिजनेस के बारे में, जीवन के सारे क्षेत्रों के बारे में डिटेल से जानेंगे और देखेंगे कि हम क्या कर सकते हैं, किन बातों का ख्याल रखना है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि कौन सा ग्रह आपके किस भाव में और किस राशि में बैठा है। प्रथम भाव में ही आपके दैत्य गुरु शुक्राचार्य, या फिर आप कह सकते हो शुक्र जो हैं, जिनको माता लक्ष्मी का रूप भी मानते हैं, वो बैठे हुए हैं। इसी के साथ साथ तृतीय भाव में आपके शनि गोचर कर रहे हैं। शनि का गोचर तृतीय भाव में शुभ माना गया है, अच्छा माना गया है, पर अब शनि वक्री होने वाले हैं, मतलब शनि का जो है वक्रत्व है वो आपका खत्म होने वाला है। माफ कीजिएगा, वक्री नहीं होने वाले, उनका वक्रत्व जो है नवंबर में खत्म होगा आपका। तो ये आपके लिए क्या लेकर आएगा, इस पे बात करेंगे। राहु चौथे भाव में है और छठे भाव में गुरु हैं जो वक्री चल रहे हैं। अष्टम भाव में मंगल जो है नीच के रहेंगे, पर अष्टम में नीच का होना एक राजयोग होता है, इस पर भी बात होगी। केतु दसम भाव में, सूर्य आपके एकादश भाव में है सोलह तारीख तक, सोलह के बाद फिर ये आपके द्वादश भाव में आ जाएंगे और बुध जो है वो आपके बारहवें भाव में अर्थात द्वादश भाव में गोचर कर रहे हैं। अब आ जाते हैं रिजल्ट के लेकर। देखिए, शनि का जो वक्री तो था पिछले तीन महीने से, तीन चार महीने से जो था ना, तो आपको देखा होगा धन का पैसा, धन का मतलब धन के मामले में कुछ उतार चढ़ाव जरूर आया होगा। ज़्यादातर लोगों को धन का नुकसान हुआ होगा, कुछ को लाभ भी हो सकता है जिनके शनि बहुत अच्छे हैं, चंद्रमा की स्थिति अच्छी है। क्योंकि जब वक्री ग्रह होता है तो पिछले भाव का रिजल्ट देने लगता है। एक तरह से जैसे साढ़े साती की लास्ट स्टेज होती है, बहुत ज़्यादा भाग दौड़ का होना, धन का अटक जाना, ये सब चीज़ें आपकी अगर पिछले तीन चार महीने से चल रही थी तो कहीं ना कहीं वक्री शनि आपके लिए बढ़िया नहीं थे, शुभ नहीं थे। अब वो क्या हो रहे हैं, शुभ हो रहे हैं, शुभ इन द सेंस कि मार्गी हो रहे हैं। तो मार्गी होके अब तृतीय भाव का रिजल्ट देंगे।
तृतीय भाव का रिजल्ट होने से क्या होगा, आपके प्रयास से, मेहनत से, यात्राओं से, ट्रैवल से, एफर्ट से, सहयोगों से कहीं ना कहीं आपके धन में वृद्धि होगी। प्रयास से, मतलब एफर्ट तो करना पड़ेगा, पर अब उसका रिजल्ट आपको मिलेगा। और अब तक जो योग बन रहा था वो कहीं ना कहीं रोक रहा था धन के उसको। अगर शनि अच्छे नहीं है तो, अगर शनि बढ़िया है आपके चार्ट में और आपको साढ़े साती में भी पॉजिटिव रिजल्ट आए थे तो अब भी आए होंगे। अगर नहीं आए थे तो पिछले तीन महीनों में कहीं ना कहीं थोड़ा सा दिक्कत चल रही थी, पर अब ऐसा कुछ नहीं होगा और आपके लिए कहीं ना कहीं एक अच्छे समय की शुरुआत हो रही है। हालांकि स्वास्थ्य के लेवल पे आपको हल्का सा ध्यान रखना है, स्वास्थ्य के लेवल पर ध्यान ध्यान रखना है, अपने ऊपर थोड़ा सा काम करने की कोशिश करनी है ज़िंदगी में, क्योंकि गुरु वक्री हो रहे हैं, पर गुरु वक्री होके भी आपके लिए शुभ हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये जो गुरु वक्री होंगे तो अपने से पिछले मतलब पंचम भाव का रिजल्ट देंगे और छठे में हैं तो पंचम में तो गुरु शुभ होते हैं, अच्छे होते हैं। यहाँ आकर ये आपका लाभ भी कराएंगे, आपको बुद्धि भी देंगे, कहीं ना कहीं अब्रॉड जाने का, विदेश जाने का कोई योग भी बना सकते हैं। आपको आपके बड़े भाई, बड़ी बहन, पिता आदि से कुछ सहयोग मिल सकता है और आपके स्वास्थ्य में भी कोई अगर दिक्कत चल रही है तो वो ठीक होने की संभावना बनती है। पर चूंकि वक्री है तो वक्री है क्या, क्या कह रहा है कि जल्दबाजी तो नहीं करनी है हमको अगले साल के फरवरी तक, पर हाँ कहीं ना कहीं आपके लिए गुरु का वक्री होना भी शुभ हो रहा है और शनि का मार्गी होना भी शुभ हो रहा है, तो दो दो बढ़िया परिवर्तन आपके लिए ये महीना लेके आ रहा है। अब उसकी दृष्टियों में भी बदलाव आएगा। अब शनि क्या करेंगे, आपको शिक्षा में मेहनत कराएंगे, नए लोगों से मुलाकात कराएंगे, आप अपने परफॉर्मेंस के प्रति, अपने काम के प्रति अपने आप को ज़्यादा जिम्मेदार महसूस करोगे। देखिए, जिम्मेदारी व्यक्ति से कार्य कराती है, ताकत से काम नहीं होता। आप कहोगे यार ऐसे कैसे होता है, ऐसा ही होता है। जब आपको ये लगता है ना कि ये काम मेरे लिए ज़रूरी है, संतान के लिए ज़रूरी है, मेरे वचन के लिए ज़रूरी है, मेरे देश के लिए ज़रूरी है, कहीं ना कहीं उसकी इम्पोर्टेंस होती है, तो फिर आप काम करते हो। आंखें भी बिना अलार्म के खुल जाती हैं, काम रात तक करके भी थकान नहीं होती, जिम्मेदारी का एहसास होता है अंदर से। नहीं तो फिर देखा ना, किताब के पन्ने पलटने में भी ऐसा लगता है भाई बहुत भारी हैं और नींद आने लगती है। तो ये शनि आपको रेस्पॉन्सिबिलिटी का एहसास कराएगा, आपको अपने कर्म का एहसास कराएगा। तृतीय भाव में इसलिए उसको अच्छा माना गया है। मेहनत करोगे, प्रयास करोगे आप, आपको अपने धर्म का भी एहसास रहेगा। साथ में ये शनि आपको विदेश, फॉरेन लैंड यात्रा, ट्रैवल से के प्रति कहीं ना कहीं पॉजिटिव रिजल्ट देगा। मतलब अगर आप उसके लिए ट्राई कर रहे हो, अपने वीज़ा वीज़ा फॉरेन जाना चाहते हो, विदेश जाना चाहते हो, दूसरे स्टेट जाना चाहते हो, आपका काम किसी इंपोर्ट एक्सपोर्ट आदि से कुछ जुड़ा हुआ है, तो उसके लिए शनि पॉजिटिव हो रहे हैं। बशर्ते आपकी जन्म कुंडली में भी शनि पॉजिटिव हो तभी उसका रिजल्ट मिलेगा। पर हाँ, गोचर में ही अच्छे हो रहे हैं। वहीं गुरु गुरु जो है क्या कर रहे हैं, वक्री होकर पंचम का मतलब संतान प्राप्ति का योग बना रहे हैं, पिता बॉस आदि से थोड़ा फेवर मिल सकता है आपको बड़े भाई बहन, और आप तो इसका मतलब गुरु और ये अच्छा हो गया आपका, बढ़िया हो गया इनका। दो का गोचर इस महीने बदल रहा है। तीसरा जो बड़ा बदलाव हो रहा है वो मंगल का। ऐसे तो मंगल नीच के हो रहे हैं, अष्टम में आ रहे हैं, तो सबसे पहले तो रिस्क नहीं लेना बहुत बड़ा है ना स्टॉक मार्केट वगैरह में, और सोच समझ के मतलब करना इन्वेस्ट वगैरह। संतान में, पढ़ाई में हल्का सा केयर ज़रूर रखना है आपको। फिर भी ये कहीं ना कहीं कोई भी ग्रह जाकर छः आठ बारह में अगर नीच का हो जाए तो ये राजयोग होता है, मतलब चीज़ें बिगड़ के बन जाया करती हैं, चीज़ों में कुछ उतार चढ़ाव आने की संभावना तो रहती है रिश्ते में, प्रेम में, बड़े आ, बड़ा बेटा बड़ी बेटी जो बड़ी संतान है उसकी लाइफ में, पर अल्टीमेटली वो चीज़ आपके लिए पॉजिटिव साबित हो सकती है। संतान के लिए आप ट्राई कर रहे हो, उसमें भी कुछ अनएक्सपेक्टेड पॉजिटिव रिजल्ट यहाँ आने के चांस बनते हैं। इस तरह का जो गुरु, ये जो मंगल का जो नीच हुआ है आपका, मतलब नीच का मंगल आपके लिए यहाँ पे बुरा नहीं है। साथ में एक तो ये है कि वो यहाँ पे नीच के हुए हैं, ऊपर से बारहवें भाव का स्वामी होकर नीच के हुए हैं, तो खर्चों में आप बड़े समझदारी से काम लोगे, आप ज़्यादा एक्स्ट्रा पैसे खर्च नहीं करोगे। पर ये जो मंगल है, एक चीज़ के लिए ध्यान जरूर रखना है कि आपका जो इन लॉज हैं, आपके जो रिश्ते हैं अपने पति पत्नी के साथ, उसमें वाणी की वजह से कोई दिक्कत ना आए, एक दूसरे की फैमिली की वजह से दिक्कत ना आए। कई बार ये होता है ना, दोस्त, फ्रेंड्स, पति पत्नी आपस में तो ठीक है, पर मदर हैं, मदर इन लॉ हैं, फादर हैं, फादर इन लॉ हैं, उनके बीच में उनकी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से आपके रिश्तों में मिसअंडरस्टैंडिंग होने लगती है। तो वो उसका थोड़ा ध्यान रखिएगा, बुद्धिमानी से काम लीजिएगा। छोटी मोटी बातों पर तो इग्नोर ही कर दीजिएगा, और कोई बड़ी बात है भी तो सॉल्यूशन की तरफ चलिएगा, प्रॉब्लम की तरफ नहीं, क्योंकि जिसकी तरफ चलेंगे दिखेगा वही। प्रॉब्लम की तरफ चलेंगे तो दुनिया में सिर्फ प्रॉब्लम ही दिखेगी, अगर सॉल्यूशन की तरफ चलेंगे तो प्रॉब्लम में भी कोई सॉल्यूशन दिख सकता है। अब बढ़ जाते हैं, मंगल की ये बात होगी। मंगल यहाँ से अपनी राशि को देख रहे हैं तो फॉरेन विदेश का योग बन रहा है, बहुत बढ़िया आपका स्ट्रॉन्ग योग बना हुआ है। साथ में अपनी वाणी को थोड़ा सा मधुर रखें, धन में ये मंगल लाभ कराएंगे, क्योंकि विपरीत या राजयोग में है और द्वितीय भाव को अपनी उच्च दृष्टि से देख रहे हैं। यहाँ पर तृतीय भाव छोटे भाई बहन से थोड़ा सा बना के रखें, अपने साथ वालों को थोड़ा सा साथ में अगर रख पाए तो आपका प्रयास रंग लाएगा। इसका मतलब वहाँ थोड़ा बनाने में दिक्कत है और किसी का शनि खराब हुआ तो छोटे भाई बहन या पार्टनर का साथ ना मिल पाना, साथियों का साथ ना मिल पाने की वजह से कोई चीज़ रह जाए, इसकी पॉसिबिलिटी है। पर हो सकता है आपका शनि बढ़िया हो तो फिर उनके सहयोग से कुछ अच्छा होगा, बढ़िया होगा, अच्छा होगा।
अब ये बातें हो गई। अब बात कर लेते हैं राहु और केतु की। देखिए राहु चौथे भाव में बैठे हैं, माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। अपने मित्रों से, कौन से मित्र? जो आपके पुराने मित्र हैं, जन्म के मित्र हैं, हाई स्कूल इंटर से बने हुए मित्र हैं, वो उनके साथ थोड़ा सा मतभेद होने का चांस रहता है, तो उनका ख्याल रखें। अगर आप छोटे हो, हाई स्कूल इंटर में ही पढ़ रहे हो, मतलब टेंथ ट्वेल्थ तक की आपकी एजुकेशन है, तो पढ़ाई में मेहनत करनी पड़ेगी, एफर्ट करना पड़ेगा, हार्डवर्क करना पड़ेगा। वहाँ राहु बैठे हैं, थोड़ा मन भटकेगा आपका, और मन में आप ये भी कह सकते हो शक वगैरह की बातें, ये किसी कुछ किसी ने कोई पॉलिटिक्स कर दी और उसके कारण आप परेशान हो, क्योंकि राहु तो कोई पवित्र ग्रह तो है नहीं, आ गया दिल में। ये जो चौथा भाव है, ये दिल का भाव है, ये मन की शांति का भाव है, ये वो जो है हम जो फील कर रहे हैं, अगर वहाँ राहु आएगा तो हम कुछ उल्टा सीधा फील करेंगे, ऐसी पॉसिबिलिटी बनेगी। माता के साथ, मित्रों के साथ, अपनों के ही साथ दूरी बनने का कहीं कहीं चांस होता है। कई बार ऐसा हो भी जाता है कि जिस व्यक्ति को हम बहुत अच्छा समझ रहे हैं वो वैसा ना निकले, छोटा मोटा धोखा वगैरह हो जाए। पर ये गोचर है, कहीं आप डर जाओ भैया मेरे साथ धोखा होगा, ऐसा नहीं है। आपकी जन्मपत्री में अगर यहाँ अच्छे ग्रह हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, पर अगर यहाँ थोड़े खराब ग्रह हैं और राहु यहाँ से आ रहे हैं तो स्थान परिवर्तन करा देंगे, विदेश ले जाएंगे, माता की और फ्रेंड्स है, फैमिली में दिक्कत करा देंगे हंड्रेड परसेंट। पर ऐसा होना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। अब केतु की बात करते हैं। केतु है दसम में, अपना काम मत छोड़िएगा किसी छोटी मोटी बात पर, सडन डिसीजन मत लीजिएगा। किसी ने कुछ कह दिया, किसी को आपकी कोई बात पसंद नहीं आई, या बॉस ने आपको या किसी की बात आपको सही नहीं लग रही और आप ना सडन डिसीजन लिया, भाई इस कंपनी में काम नहीं करना, हमें तो और बहुत कंपनी मिल जाएंगी, इस तरह से। या जॉब की आप तलाश में हो पर आ, किसी के बिहेवियर की वजह से आप उस कंपनी में ज्वाइन नहीं करना पड़ा, इमोशनली आप चीज़ों को सडन डिसीजन लेके नहीं छोड़ेंगे, तो केतु अच्छा काम करेगा। एक दूसरा, थोड़ा स्पिरिचुअलिटी, अध्यात्म अपने जीवन में रखना है, थोड़ी दूरदृष्टि रखनी है, दो महीने तीन महीने की नहीं सोचनी। ये सोचना है कि इस कंपनी में जहाँ पर मैं जा रहा हूँ, जो जो भी काम मैं कर रहा हूँ उसका दस साल में क्या पर्सपेक्टिव है, अगर नहीं है तो फिर किस तरह से बनाया जाए कि आगे की कोई प्लानिंग भी हो। तो आपके दसम भाव के लिए केतु अच्छे हैं। दसम भाव में केतु किसी प्रमोशन आदि की तो प्रॉमिस नहीं करते हैं जब तक कि आपकी कुंडली में वहाँ पे कोई शुभ योग ना हो, पर हाँ ये जरूर करते हैं स्पिरिचुअलिटी, अध्यात्म, मेडिटेशन, ध्यान, इन सब आपकी रुचि में आना, कार्य में बदलाव, चेंज का होना, इसकी भी पॉसिबिलिटी यहाँ पे बनती है। अगर आप फॉरेन में हैं, विदेश में हैं, आपका जो काम है इंस्ट्रूमेंट से जुड़ा हुआ है, छोटे छोटे डिटेल से जुड़ा हुआ है, सिक्योरिटी आदि, साइबर सिक्योरिटी आदि से, IT और कहीं ना कहीं केमिकल से जुड़ा हुआ है, इंजीनियरिंग टाइप का कोई काम है, तो केतु फिर भी आपका थोड़ा फेवर करेंगे। पर हमको बॉस से बना के रखना है। ये कह सकते हैं कि इसके मामले में कोई ग्रेट गोचर तो नहीं है।
वहीं जो बिजनेस की बात है तो बिजनेस में ट्रैवल का योग है, बिजनेस पे खर्चे का योग है, बिजनेस को लेके यात्राओं का योग है, एक दो तीन चार पाँच छः, और बिजनेस में थोड़े बहुत ऑब्स्टिकल, एनिमी, ये सब इनसे सामने का योग भी यहाँ पे बना हुआ है, क्योंकि सप्तम का जो स्वामी है अपने से एक दो तीन चार पाँच छः छठे जा रहा है, पर छठे में कोई ग्रह जाता है तो ताकत भी देता है, मतलब दोनों चीजें करता है, अपोजिशन भी लाता है, पर हमारे अंदर एक ये भी देता है फाइटिंग स्पिरिट की चलो देखते हैं। तो इससे में अगर आपका लग्न स्ट्रांग हुआ, कुंडली में आपके गुरु स्ट्रांग हुए, आपको कैसे पता लगेगा? अगर आपके रिश्ते अपने माता पिता गुरुओं से हैं, अगर आपके मन में धर्म के प्रति श्रद्धा है, आप जेन्युइनली ज्ञान की रेस्पेक्ट करते हो तो आपके गुरु स्ट्रांग हैं। आप अपने बच्चों को अच्छी चीज़ें सिखाने की कोशिश करते हो, सही रास्ते पर ले जाने की कोशिश करते हो तो आपके गुरु स्ट्रांग हैं। उस केस में फिर ये बुध आपको ना फायदा ही देगा। ऑब्स्टिकल तो आएंगे, आप उनको पार कर जाओगे। विदेश जाने का अगर आप प्रयास, प्रयास कर रहे हो तो ठीक है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कुछ काम करने की कोशिश कर रहे हो वो भी बढ़िया है। ऐसे में आपके जीवन में कोई आ सकता है, मतलब अगर आप लड़का हो तो लड़की आ सकती है, लड़की हो तो लड़का आ सकता है, आपकी शादी हो सकती है। उसके लिए भी योग हैं, खास करके किसी फॉरेन कल्चर से, अदर कास्ट से कहीं ना कहीं उसका संबंध हो सकता है। इस चीज़ के भी बहुत स्ट्रांग योग यहाँ पर बने हुए हैं, क्योंकि सप्तमेश कहाँ जा रहा है? बारहवें भाव में जा रहा है। जो मैरिज है, जो पार्टनर है, जो बिजनेस पार्टनर है, वो कहीं ना कहीं फॉरेन लैंड, विदेश से संबंधित हो सकता है। स्पिरिचुअल अध्यात्म से आप जुड़ सकते हो। ऐसे में अगर आपका बिजनेस इन सब चीज़ों से, स्पिरिचुअलिटी, अध्यात्म, बिजनेस, हॉस्पिटल, सन्यासी, इन सब से जुड़ा हुआ है कहीं ना कहीं, हो सकता है आप डॉक्टर हो, आप हो सकता है आप मेडिसिन में हो, कहीं ना कहीं किसी भी तरह से डायरेक्टली इनडायरेक्टली, तो फिर ये आपके लिए अच्छा है। अब बात करते हैं भाग्य की। भाग्य कैसा रहेगा? भाग्य मैं कहूँगा सोलह तारीख तक तो बहुत अच्छा भाग्य है। भले ही सूर्य नीच के हो रहे हों, पर एकादश भाव में सूर्य हैं तो प्रमोशन करा देते हैं। सूर्य की दशा महादशा हुई तो नाम करा देते हैं आपका। काफ़ी हद तक सूर्य को बढ़िया माना गया एकादश भाव में। शत्रु बनाते हैं पर शत्रु आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाते हैं, तो उस मामले में अच्छा है। हालांकि नीच के हैं तो कई बार आप दूसरों के बारे में ज़्यादा सोचो कि दूसरे के फ़ायदे के बारे में ज़्यादा सोचो कि उसे बुरा ना लग जाए, ये सब चीज़ों की वजह से थोड़ा बहुत आपको अपना नुकसान हो सकता है इन केस। पर आपको क्या करना है, अपने बारे में भी सोचना है और दूसरे के बारे में भी सोचना है, तो ठीक रहेगा। तुला के सूर्य हैं, नीच के सूर्य हैं। नीच का मतलब राजा की तरह एक्ट नहीं करते हैं, एक व्यापारी की तरह एक्ट करते हैं। और व्यापारी मतलब जो अपना भी फायदा देखे और दूसरे का भी। जो सिर्फ अपना फायदा देखे वो व्यापारी नहीं होता।
क्योंकि सिर्फ अपना फ़ायदा देखोगे तो एक बार देख पाओगे, दो बार देख पाओगे, तीसरी बार आपका नुकसान हो जाएगा, क्योंकि आप शत्रु बनाते चले जा रहे हो। पर अगर आपसे दूसरों का भी फ़ायदा हो रहा है तो आप भी बढ़ते रहोगे और लोग भी आपको पसंद करते रहेंगे। तो ये वाली बात है, पर बैलेंस बना के वहाँ चलना है। सूर्य उसके बाद बारहवें भाव में जाएंगे तो इन अ वे नेगेटिव है। नेगेटिव इस सेंस में है कि भाई कुछ चेंज आ सकता है, लॉस हो सकता है, ट्रैवल हो सकता है, उस सेंस में पॉजिटिव है आपका। अगर आप फॉरेन में हो, विदेश में हो तो या आप जाना चाहते हो उसके लिए अच्छा है, पर फिर भी भाग्य का स्वामी बारहवें भाव में जाता है, not the great, ज़्यादातर लोगों के लिए ग्रेट नहीं रहेगा, पर जिनका इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम है, जो किसी डीप रिसर्च वगैरह में है, कोई पीएचडी वगैरह कर रहे हैं, इस तरह के काम में है, ट्रैवल से जुड़ा हुआ काम है, तो उनके लिए बढ़िया रहेगा। अदरवाइज खर्चा वगैरह बढ़ सकता है। आप बहुत प्रयास करो और उसका जो रिजल्ट है वो टल जाए, अभी ना मिले बाद में मिले, ये सब चीज़ें होने की संभावना सूर्य आपके बनाएंगे। ये बुध आदित्य योग भी यहाँ पर बनेगा, सूर्य गुरु की दृष्टि भी इन पे पड़ेगी, तो ये तो शुभ हुआ कि गुरु की जो दृष्टि है, लग्नेश की जो दृष्टि है वो भाग्य के स्वामी पर पड़ेगी और साथ में बिजनेस के स्वामी पर भी पड़ेगी और करियर के स्वामी पर पड़ेगी। पर चूंकि ये बारहवें भाव में है तो ज़्यादा रिजल्ट उनको मिलेगा जो अपने जन्म स्थान से दूर रह रहे हैं। पर फिर भी कहीं ना कहीं गुरु की दृष्टि इसकी नेगेटिविटी को कम कर रही है आपके, मतलब कार्य में नेगेटिव जो रिजल्ट आने की संभावना वो वो कम है और फॉरेन, विदेश या दूसरे कल्चर से, बाहर वालों से फायदे की पॉसिबिलिटी ज़्यादा बन रही है यहाँ पर, आप ऐसे कह सकते हैं। अब आ जाते हैं शुक्र के ऊपर। शुक्र बहुत ही खूबसूरत योग पहले ही भाव में बना हुआ है, पहले ही भाव में शुभ योग बना है। गोचर में अगर शुक्र पहले भाव में आते हैं तो सुख भोग लाते हैं, ऐश्वर्य लाते हैं, छुट्टियां लाते हैं, अच्छी चीज़ें खाने को, अच्छा कपड़ा पहनने को, वो पैसे से भी ज़्यादा कंफर्ट लाते हैं आपके जीवन में, सुख लाते हैं, स्त्री सुख लाते हैं, पुत्र सुख लाते हैं, आपका पुत्री सुख लाते हैं, हस्बैंड का सुख लाते हैं, सब तरह के सुखों को लाते हैं, प्लेजर्स को लाते हैं आपके जीवन में। वो तो कोई बुरी बात नहीं है, वो तो अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं, बस उसमें फंसना नहीं होता, उन्हीं को सब कुछ समझना नहीं होता, बस ये वाली बात है। पर आप ये कह सकते हो ठीक है, ग्यारहवें भाव का स्वामी भी वैसे आ रहा था, कोई इच्छा पूर्ति होगी, उसमें किसी फीमेल का रोल हो सकता है, वो फीमेल आपका पुत्री भी हो सकती है, बहन भी हो सकती है, स्त्री आपकी पति पत्नी या गर्लफ्रेंड भी हो सकती है। अगर आप खुद स्त्री हैं तब भी आपको स्त्रियों से, क्रिएटिविटी से, फ्लावर्स से, वेडिंग से संबंधित कोई काम है, आर्ट से संबंधित कोई काम है, डिजाइनिंग से, क्रिएटिविटी से आपका कोई संबंध है, स्मेल, अच्छी स्मेल से आपका कोई संबंध है, वाइट लाइट कलर्स वगैरह से संबंध कुछ काम आप करते हैं, तो उस केस में आपको वहाँ से फ़ायदा होने का चांस बनता है। गोचर में शुक्र का प्रथम भाव से गुजरना अच्छा माना जाता है, आप ऐसे कह सकते हो। तो ये भी अच्छा हो गया। बुध की बात करें तो देखिए बुध जो है व्यापार हो या जॉब हो, दोनों में ही ये कह रहे हैं कि थोड़ा सा ध्यान तो रखना है, बारे में भाव में जा रहे हैं।
राहु, केतु, मंगल, गुरु, शनि, बुध, सूर्य सब देख लिए। अब चलते हैं हम त्योहारों की तरफ। पहली तारीख को दीपावली है, तो दीपावली की आपको फिर से दिल से बहुत बहुत शुभकामनाएं। दो तारीख का गोवर्धन है, तीन तारीख की भाई दूज है और छः नवंबर की आपकी छठ पूजा है। इसके बाद बारह तारीख की देवोत्थान एकादशी, छब्बीस तारीख की उत्पन्ना एकादशी। देखिए देवोत्थान एकादशी जो है ना, ये शनि जो आपके मार्गी होंगे पंद्रह तारीख को, और देवोत्थान एक, जो है एकादशी वो बारह के हमेशा इसी के आसपास पड़ती है, उसी समय शनि भी मार्गी होते हैं। कहीं ना कहीं ये कह रहे हैं कि अब शुभ, एक तो नौ दुर्गे आए, अब ये जो शुभता की तरफ जा रहा है, कोई बड़ा काम करना है तो आप बारह तेरह के बाद स्टार्ट करने की कोशिश कर सकते हैं, आपके लिए अच्छा रहेगा ओवरऑल। बाकी तो चार्ट देखना होता है, पर इस मामले में ये बताता है। ओम नमो नारायणाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। कहीं ना कहीं नारायण के उठने से ही हम शुभ कार्य, शादी विवाह इन सब की तरफ बढ़ते हैं, और जब नारायण स्लीप में जाते हैं, निद्रा में जाते हैं, तो हम इन चीज़ों को नहीं करते हैं। एक तारीख की कार्तिक अमावस्या है, पंद्रह तारीख की कार्तिक पूर्णिमा है, तेरह और अट्ठाईस का प्रदोष व्रत है, उनतीस तारीख का शिवरात्रि है, चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम ओम नमः शिवाय। अठारह की संकष्टी है और सोलह की वृश्चिक संक्रांति है। सोलह तारीख को सूर्य जो है वृश्चिक में, जो मैंने दिखाया वहां चले जाएंगे, बारहवें भाव में वृश्चिक में सूर्य जाते हैं, अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं। अपने नीच की स्थिति से बाहर आने, सीक्रेट्स की तरफ व्यक्तियों की रुचि बढ़ेगी, ध्यान की तरफ, स्पिरिचुअलिटी का, अध्यात्म की तरफ चीज़ों में डीप जाने की लोग कोशिश करेंगे। गुस्से वगैरह पे थोड़ा कंट्रोल रखना है। सूर्य हमारी आत्मा है और जिसको बोलते हैं ना हर्ट नहीं होना है, हर्ट नहीं करना है किसी को, इस तरह का आप थोड़ा ख्याल रखेंगे दूसरों का भी और अपना भी, तो ये महीना आपके लिए बेस्ट जाएगा, बढ़िया होगा। इसी के साथ मैं अब आपसे विदा लेता हूँ। अगर आप पहली बार इस चैनल पर हैं और आपको अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट करना मत भूलिएगा। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। धन्यवाद, नमस्कार।